बोले तो बोले क्या करें तो करें क्या समझ नहीं आ रहा है पहले तो हाँ श्रिलंका के लिए तालिया भाई और सच बताऊं तो भरता बना के रख दिया भाई आपको 166 जब बना था तब किसी को ये उमीद नहीं थी कि श्रिलंका चेस कर लेगे और मारा कम है घसीटा जादा भाई सब इतनी बूरी तरह इतनी बूरी तरह मारा पहले हं पत्ट्व ने अचता पट्टू ने य। इतनी बूरी तरह मारा कि Hea Cup isёл कि and हर्मन प्रीत कोर को हटाओ, इस म्लती मंदाना को लेका रहा हो, हर्मन प्रीत कोर ने जिस तरीके से कप्तानी किया इश्या कप के फाइनल में, अब सवाल खरे होने लगे हैं, कि हर्मन प्रीत कोर का वक्त अब गुजर चुका है, ऐसा लड़ू कैच नहीं लपक पाओगे, तो संडे का रिष्टा तो वैसे भी बहुत अच्छा नहीं है, तो बोले क्या करे तो करे क्या समझ नहीं आ रहा, पहले तो हाँ, श्रिलंका के लिए तालिया भाई, श्रिलंका ने एश्या का फाइनल विमिन में इंडिया को हरा दिया है, आठ विकेट से, और सच बताऊं तो बना के रख दिया भाई आपका, 166 जब बना था तब किसी को यह उमीद नहीं थी कि श्रिलंका चेस कर लेगी, और क्या विज्वल्स आ रहे हैं, श्रिलंका मतलब विमन अल ओवर दे प्लेस, मतलब अल ओवर दे प्लेस नहीं, ओवर दे मून, बहुत खतरनाक इन्होंने मै 66 कहीं से भी कम स्कोर नहीं है, लेकिन इनोंने मक्षन की तरह चेस कर रहा है बाइदर वे, मक्षन की तरह, अभी डेर ओवर बचा हुआ था, और मार मार के भरता मना दिया, एंड में तो दे चखके, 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 डबल, सिंगल, और शिरंका टीम को आप देखे हैं, विकित भी लिए हैं, लेकिन ये हुआ क्या है, हुआ क्या है, हमिर्पी कॉर्ड ने भी कुछ खास मौमस नहीं दी, तो बेसिकली आज आज आपके बड़े नाम ने काम करके नहीं दिया, वही उनकी अटपट्टू, बड़ा नाम, अच्छा काम करके दिया, फानल डिय अग्या करके दिया, बड़ा ने भाई, आपकी जो मरजी जो जो इसकोर कार दिखा दिए, एक सो साथ, एक सो चासेटरन विमिन्स टीम में, बहुत होते हैं, कुछ नहीं था, इसमाच में भी नहीं था, ठीक है, अब तो रिजल्ट यह है, इसमाच में रिजल्ट यह है, बह इसे स्थाई में हाकार मजग Each time India में हाकार मजगर बहुत बढ़े एक्षन के तैयारी होने लगी है, आपte disciplines की मांग होने लगी है आप cricket प्रित कोर का वक्त अब गुजर चुका है हर्मन प्रीत कोर को हटा हो समती मंदाना को लेकर आओ अब यह सवाल खड़े होने शुरू हो गए क्योंकि फाइनल मुकाबले में हर्मन प्रीत कोर में चार गलतियां कर दी चार सबसे पहले बल्लेबाजी के तौर पर रन नहीं बना हैं तो हर्मन प्रीत कोर को गेनवाजी के लिए आना चाहिए था आप एक कप्तान हैं आप एक गेनवाज भी हैँ आप एकर लांडर आप एक अपने माजी की जिममेधारी क्यों नहीं उठाई फो अपर सवाल खरे आता भाई साब हर्मन पीत के रिकौर के हाथ में कैच आप दिखिएगा बहुत आसान कैच था आप उस कैच को नहीं लपक पारे भाईया जब आप खेल रहे हो मैदान पर हो खिलारी हो सीनियर खिलारी हो कफतान हो और ऐसा लड़ू कैच नहीं लपक पाऊगे तो भाईया कैस अपनी टीम को एशिया कप जिता होगे। शमीरा अटापटू, क्या कमाल की बल्लेबास, क्या कमाली कप्तान और समर विक्रमा इन दो ने जिस तरह से इंडिया से जीच ही नी वो अपने आप में काबिले तारीफ थी, ये बताने वाली थी कि टूनामेंट जीतना टूली डिसर्फ करती थी। टीस पर टीस लेकिन हर्शिता ने उसके बाद ऐसा कूटा, ऐसा कूटा। दो ट्रॉफी दर सुधर के ये दो जार सार्स लेकिए, एक बांगलादेश हमसे 2018 में जीच चुका है और आज बतलब यहां पर भी लग रहा था कि चमाली अट्टा पर 2 वर्सेस इंडिया है, इंडिया ने 165 बना दिये थे, और 165 कहीं नहीं लग रहा थे, जिसने साब से देखें कि या ठीक है, इनफ है, इनफ रंस on the board है और इंडिया कर लेगा, क्योंकि इंडिया के बोलिंग है, बट इंडिया नहीं कर पाया और तारीफ आपको करने पड़ेगी, लेकिन इंडिया को भी देखना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया ने इस पूरे टॉर्नमेंट क स्टार्ट फॉर्म पागिस्तान, सेकंड मैच यूई, सब को ही डॉमिनेट गिया, आपने नेपाल, हर टीम को साथ आपने खेला, और श्री लंका साथ अच्छाए, बांगरेश वालों को भी आपने डॉमिनेट किया, पुरा, श्री लंका सिफ हमें नहीं हुआ था मुकाब वो कर रहे थे, एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे, कि ओके, कभी हर्मन बैट गई, पूजा वस्रकर में बैट जाओ, ति नमबर तीन पर इनको खिला लो, बट ये एक बहुत बड़ा एरिया ओफ कंसर्न है इंडिया के लिए